नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, हरियाणा विधानसभा का जो सत्र है वो शुरू हो चुका है और उसी में बहुत सारे सवाल जवाब चल रहे हैं। अलग-अलग नेताओं द्वारा सवाल जवाब किए जाते हैं और वहीं पर एक kaushal rojgar nigam से जुड़ी भी जानकारी सामने आई है। छोटी सी जानकारी है, आइए बता देते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये जो सरकार के प्रवक्ता ने क्या कुछ मतलब सवाल जवाब हुए हैं उनके बीच में क्या जवाब दिए हैं। यहाँ पर देखिए, ये पंद्रह नंबर पॉइंट पर, ठीक है, यहाँ पर हमारा मानना है कि पर्दे के उन परिवारों के युवाओं को नौकरियों में प्राथमिकता दी जाए जिनको इनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। इस दिशा में मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान योजना के तहत सुनिश्चित किया जा रहा है कि एक लाख रुपए वार्षिक आय से कम वाले परिवारों के युवाओं को उनकी योग्यता के आधार पर haryana kaushal rojgar nigam के माध्यम से रोजगार दिया जाए। यानी कि जिनकी आय एक लाख से कम है उनको haryana kaushal rojgar nigam में प्राथमिकता जी दी जाएगी। ठीक है, इसका मतलब यहाँ पर है ये हर, सरकार के प्रवक्ता ने कहा है। इसके अलावा सरकारी भर्तियों में भी उस परिवार के उम्मीदवार को पाँच अंक अतिरिक्त दिए जाते हैं जिसका कोई भी व्यक्ति सरकारी नौकरी में नहीं है। युवाओं के आर्थिक शोषण को खत्म करने के लिए हरियाणा सरकार ने kaushal rojgar nigam का गठन किया है। यह आउटसोर्सिंग से जुड़ी सेवाओं में ठेका प्रथा बंद करने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम है। तो सरकार ने कुछ यहाँ पर जानकारी दी है। उसके बाद कच्चे कर्मचारियों के बारे में भी कुछ मतलब दावा किया है कि हम कच्चे कर्मचारियों के हितैषी ये सरकार है। बाकी आप लोगों का अपना विचार है, मैं आपको बता देता हूँ क्या कुछ जवाब दिए गए हैं। ठीक है, यहाँ पर ये चीज़ बताई गई है कि कर्मचारी विरोधी होने का दूसरा उदाहरण है कि पिछली कांग्रेस सरकार ने चुनाव आने के पर वोट के लिए अनुबंध तदर्थ वर्क चार्ज, दैनिक वेतन भोगी, पार्ट टाइम, द्वितीय, तृतीय एवं चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों को नियमित करने के लिए आनन फानन में आधी अधूरी नीतियां बनाई। यानी कि इन्होंने कांग्रेस सरकार पर मतलब ये आरोप लगाया है कि उन्होंने क्या है चुनाव के टाइम में आनन फानन में आधी अधूरी नीतियां बनाई थी। ठीक है, कच्चे कर्मचारियों के लिए। इसी का नतीजा था कि ये न्याय की तराजू पर खरी नहीं उतरी और उसका परिणाम पैंतालीस सौ से अधिक कर्मचारियों व सरकार को भुगतना पड़ा। तो कुछ वहाँ पर उस समय पैंतालीस सौ के करीब जो कर्मचारी थे उनका क्या कुछ रहा था, वो जो कर्मचारी लगे हैं या फिर हटे हैं उसके बारे में तो अभी मेरे पास फ़िलहाल कोई आंकड़ा नहीं है। आगे इसके बारे में भी डिटेल लेकर आएंगे जैसे जैसे और सवाल जवाब होंगे। यहाँ पर देखिए कि कांग्रेस द्वारा कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने वाली नीति भी कोर्ट ने रद्द कर दी थी। तो कोर्ट ने रद्द की थी ये, और चार हज़ार छः सौ पैंतालीस कर्मचारियों को छः महीने में निकालने का आदेश था, हमने उन्हें समायोजित किया। तो ये सवाल का जवाब तो यही मिल गया है कि उनको समायोजित किया गया था, यानी कि उनको की जो नौकरी है उसको बचा लिया गया था। इस प्रकार नौ हज़ार चार सौ पचपन जेबीटी शिक्षकों इनेलो सरकार में भर्ती किए गए पैंतीस सौ सिपाही उन जिन्हें कांग्रेस सरकार ने निकाल दिया था उन्हें भी समायोजित किया है। तो सरकार ने जानकारी दी है कि किस प्रकार उन्होंने कच्चे कर्मचारियों की नौकरी बचाई है। भाई पिछले सरकार की गलत नीतियों के कारण उनकी नौकरियां वो मतलब जाने की कगार पर थी कोर्ट के आदेश पर भी, लेकिन बावजूद उसके इस सरकार ने उनको बचा लिया है। तो बाकी आपके क्या कुछ विचार हैं, आपके अपने भी विचार ज़रूर शेयर करें कमेंट बॉक्स में, क्योंकि बहुत सारे युवा तो लगातार आरोप लगाते रहते हैं कि उनकी नौकरी छीन ली गई है, वो अलग अलग विभागों में काम कर रहे थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो सवालों के जवाब मिल रहे हैं यहाँ पर कुछ और हैं। आप अपने अनुभव ज़रूर शेयर करें और kaushal rojgar nigam के बारे में और भी कुछ ज़्यादा सवाल जवाब होने की उम्मीद है, क्योंकि एक नया मतलब विभाग एक तरह से डिपार्टमेंट बनाया गया है, तो इस नई चीज़ें भी निकल कर सामने आएंगी। तो जैसे जैसे आएंगी हम आप लोगों के सामने रखते रहेंगे। इसमें बाकी और भी बहुत सारे नौकरियों से जुड़े सवाल के जवाब हैं, आप इसको पढ़ सकते हो वीडियो को पॉज करके रोक कर भी, या फिर इसका स्क्रीनशॉट लेकर, या हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, ठीक है। तो आगे भी भर्तियों से जुड़ी जानकारी, एजुकेशन से रिलेटेड सभी जानकारी पाने के लिए चैनल से जुड़े रहें। आज के लिए इतना ही। Thank you very much.